नेपाल के एनपीएल में भी अब हो चुकी है इंडिया की आईपीएल वाली Dream 11 की एंट्री। मतलब अब नेपाल में भी लोग जो है वो करोड़ों रुपया जीत सकेंगे। गाइस, NPL Nepal प्रीमियर लीग में Dream 11 एक ऑफिशियल आप कह सकते हो फैंटेसी पार्टनर बना है। और आपको पता है Dream 11 ने कैन बोर्ड को इसके लिए पैसे पे किए होंगे, प्लस इससे नेपाल के प्लेयर्स को जो है बहुत ज्यादा बड़ा बेनिफिट मिलने वाला है और ऑडियंस को भी जो है हो सकता है आपको बेनिफिट मिले, जैसे इंडिया में आईपीएल के टाइम पे जो है इंडियन लोगों को बेनिफिट मिलता है। हालांकि ये कहने की बात है, लेकिन असली बात सब लोग ही जानते हैं, ठीक है। मैं इस वीडियो में नहीं कहूंगा, लेकिन मैं बाकी चीजें कहता हूं कि Dream 11 से आने से कैसे एनपीएल में जो है और नेपाल क्रिकेट बोर्ड को और नेपाल के प्लेयर्स को जो है फायदा मिलने वाला है। देखो गाइस, आप सबको पता है कि NPL Nepal प्रीमियर लीग अपने पहले सीजन में जो है बहुत नाम कमा ली है एंड बहुत आ, मतलब चर्चे में है। पूरी दुनिया के लोगों से पूछोगे आप तो सब कहेंगे यार एनपीएल को आप जानते हो, तो वो कहेंगे हाँ नेपाली प्रीमियर लीग अपना पहला सीजन होस्ट कर रही है जहां पे बड़े-बड़े प्लेयर्स खेल रहे हैं। इनमें जो है आपकी आईपीएल वाली जो Dream 11 है, मतलब इंडिया के अंदर, अंदर जो Dream 11 थी, जो एक फैंटेसी ऐप है, उसकी एंट्री हो चुकी है। अब देखो इस फैंटेसी ऐप में आप सबको पता है कि क्या करना होता है, आपको एक प्लेइंग 11 बनाना होता है और उसमें जो अगर आपकी प्लेइंग 11 वो मतलब हो गई, मतलब आपकी प्लेइंग 11 के हिसाब से अगर आपके सबसे ज्यादा पॉइंट हो गए तो जो है आपको Dream 11 कंपनी की तरफ से और Dream 11 ऐप की तरफ से आप कह सकते हो जो है पैसे दिए जाते हैं, समझ रहे हो। तो ये तो आपका हो गया Dream 11 का। बाकी अगर मैं आपको बताऊं तो Dream 11 से प्लेयर्स कैसे पैसे कमाएंगे। अब देखो यहाँ पे जो नेपाल के प्लेयर्स है वो कहीं ना कहीं यहाँ पे ऐड करके जो है Dream 11 के वो पैसे कमा पाएंगे। और मैं इसलिए कह रहा हूं क्योंकि अगर आपने देखा होगा आईपीएल, अगर आप लोग कभी देखे होंगे तो आपने देखा होगा एमएस धोनी को जो है वो Dream 11 का ऐड करते हैं। आईपीएल के जितने प्लेयर्स हैं, इंडियन इंडिया के जितने प्लेयर्स हैं, जब आईपीएल का टाइम आता है तो सब लोग जो है यहाँ पे ऐड करते हैं और उस ऐड का Dream 11 जो है उस प्लेयर को पैसे देती है। करोड़ों रुपए जो है Dream 11 as a fantasy app, as a fantasy company जो है वो पैसे देती है और कहीं ना कहीं इससे प्लेयर्स का बहुत ज्यादा मोटा कमाई जो है वो होता है। तो कहीं ना कहीं अभी नेपाल प्रीमियर लीग में आपको हो सकता है जितने प्लेयर्स आपको दिख रहे हैं इस साइड में, हर एक प्लेयर्स के साथ में यहाँ पे ऐड चलाई जाएगी, पूरे प्लेयर्स के साथ में मिलके जो ऐड चलाई जाएगी और उसके बाद जो है Dream 11 सारे नेपाल के प्लेयर्स को पैसे पे करेंगे जिनसे ये लोग ऐड करवाएंगे। ओवरऑल Dream 11 को एनपीएल में जो है फेमस करना होगा, ये प्लानिंग जो है Dream 11 का है, क्योंकि ओवर एंट्री तो मिल ही चुकी है कैन बोर्ड के थ्रू। अगर आपने देखा होगा तो एनपीएल के ऑफिशियल पेज पे आप देखो तो फैंटेसी पार्टनर जो है Dream 11 बच चुकी है। और ऐसा नहीं कि यार Dream 11 बहुत छोटी कंपनी है, इसकी करोड़ों में वैल्यूएशन है, बहुत ज्यादा करोड़ों रुपया में वैल्यूएशन जो है वो है। तो इसमें कहीं ना कहीं कैन बोर्ड को जो है Dream 11 की तरफ से पैसे वगैरह जो है वो पे किए होंगे। ओवरऑल आप कह सकते हो नेपाल के प्लेयर्स का इसमें जो है बहुत बहुत ज्यादा फायदा है, जब एड वगैरह से जो है रेवेन्यू मिलेंगे उनका। बाकी यहाँ पे ऑडियंस की मैं बात करूँ तो देखो मैंने आपको जैसे स्टार्टिंग में बताया कि Dream 11 एक फैंटेसी ऐप है और ये ऐसा नहीं है कि सिर्फ इंडिया में ही, अगर आप देखो तो पाकिस्तान के पीएसएल में भी जो है, ऑस्ट्रेलिया के बीबीएल में भी देखो जो है, अगर मैं बात करूँ बांग्लादेश प्रीमियर लीग में, हर एक बड़ी लीग में जो है एक फैंटेसी ऐप होती है जो स्पॉन्सरशिप करती है। तो कहीं ना कहीं यहाँ पे एनपीएल में जो है Dream 11 स्पॉन्सर बनेगी एनपीएल की एंड ओवरऑल यहाँ पे पैसे वगैरह जो है पे किए जाएंगे एंड जो ऑडियंस है उनको यहाँ पे एक वो एक्सेस मिल जाएगा Dream 11 का कि यार आप जो है Dream 11 ऐप पे जो है अपनी टीम बनाओ। वो कहते नहीं हो कि यार टीम बना लो, टीम बना लो, तो कहीं ना कहीं आपको Dream 11 ऐप पे जो है आपके जितने भी आठ फ्रेंचाइज है उसमें से टॉप इलेवन प्लेयर्स को आपको एक टीम बनाना होता है। वहां पे जो है अगर आपके टीम सक्सेसफुल हो गई तो कहीं ना कहीं आपको जो है वो पैसे मिलते हैं और ये रियल चीज़ है, इसमें कोई ऐसा नहीं है कि यार फेक है। बाकी देखो Dream 11 की एंट्री हो चुकी है और एनपीएल मैंने आपको पहले ही कहा था कि ये बहुत बड़ा लीग बनेगा। आ, अभी मैं तो यहाँ पे पीएसएल से भी ऊपर रख रहा हूँ एनपीएल को, because यहाँ पे नेपाल प्रीमियर लीग में जितने बड़े बड़े स्पॉन्सर्स आए हैं उतने बड़े स्पॉन्सर्स पीएसएल के पहले सीजन में नहीं आया था। ओवरऑल ये एक कह सकते हो ठीक ठाक न्यूज़ है, गुड न्यूज़, मतलब क्या गुड न्यूज़ ही कह सकते हो यार, मतलब फैंटेसी ऐप आई है और जिन लोगों को यहाँ पे खेलना होगा वो खेल सकते हो, समझ रहे ऐसा है। बाकी इसको लेकर आप क्या क्या सोचना है कि इसकी एंट्री होनी चाहिए थी नहीं होनी चाहिए थी, नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना, मैं जनरली जानना चाहूंगा।